अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो देखिए, आज Sunday special में लेके आई हूँ पनीर टिक्का मसाले की रेसिपी। तो वीडियो देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए वीडियो बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, इधर ले लिया मैंने एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च, जो मैंने बड़े साइज़ में कट कर ली है, और इधर ले ली एक प्याज, ये भी बड़े साइज़ में कट कर लिया और इधर ले लिया है ढाई सौ ग्राम पनीर, और बड़े बड़े साइज़ में इसको भी कट कर लिया है। तो देखिए, एक ले लेंगे बड़ा सा बॉल, और बॉल के अंदर डाल देंगे एक कटोरी भरकर दही। दही थोड़ी सी गाढ़ी लीजिएगा आप। तो देखिए, इसमें डाल देते हैं एक चम्मच भरकर बेसन, और इसी में ऐड कर देंगे जीरे, जीरा, ये भुना हुआ जीरा है, तो ये डाल देंगे इसके अंदर नमक, और इसी में ऐड कर देंगे चाट मसाला, इसी में डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर, और इसी में डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। और इन सभी को डालने के बाद हम इसका एक बैटर बनाकर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है, आप ज़रूर से बनाइएगा, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए, इसी में डाल देते हैं शिमला मिर्च, और इसी में डाल देंगे प्याज, और इन सब्जियों को डालने के बाद अच्छी तरह से चला लेते हैं। इस टाइम पे कलर के लिए आप कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो देखिए, इसी में डाल देते हैं पनीर। पनीर को इस टाइम पे बहुत ही सॉफ्ट हाथ से हम हल्के हल्के हाथ से मिला लेते हैं, क्योंकि पनीर बहुत सॉफ्ट होता है, टूट जाता है, इसलिए बहुत ही सॉफ्ट हाथ से हम इसे मिलाएंगे। तो देखिए, सभी को अच्छी तरह से मिला लिया है, और इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, जो मैंने थोड़ा सा गर्म करके डाला है इसके अंदर, और ऑयल डाल के भी अच्छी तरह से चला लेते हैं। तो ये देखिए, सभी अच्छी तरह से मिल चुके हैं। तो इधर देखिए, पैन में डाल देते हैं हम ऑयल गर्म होने के लिए। तो देखिए, ये सब्ज़ी हमारी अच्छी तरह से मिल चुकी है। ऊपर से डाल देते हैं नींबू का रस, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और नींबू का रस डालने के बाद भी अच्छी तरह से चला लेते हैं। तो देखिए, ऑयल अच्छी तरह से हो चुका है गर्म। तो डाल देते हैं सारी सब्जियां इसके अंदर, और सब्ज़ी डालकर इन्हें अच्छी तरह से रोस्ट कर लेते हैं। हल्के हल्के हाथ से हम पैन को घुमाकर सब्जियों को कर लेते हैं रोस्ट। सब्ज़ी जब तक हल्की सी गोल्डन ना हो जाए तब तक हम इन्हें रोस्ट कर लेते हैं। तो देखिए, हमारी सब्जियां रोस्ट हो चुकी हैं।
तो देखिए, ये सब्ज़ी इधर हमारी रोस्ट हो चुकी है तो मैंने रख दी है एक तरफ़। तो कढ़ाई के अंदर डाल देते हैं ऑयल। थोड़ा सा ऑयल लिया है। ऑयल आप अपने हिसाब से लीजिएगा, कम या ज़्यादा। तो देखिए, इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा गरम मसाला, जीरा, दालचीनी का टुकड़ा और लौंग, काली मिर्च। तो देखिए, जैसे ये चटक जाते हैं, इसके अंदर ऐड कर देते हैं एक प्याज जो मैंने बारीक चॉप करके रखी हुई थी। और प्याज को हल्का सा गोल्डन कर लेते हैं। तो इधर देखिए हमारे प्याज हल्की सी गोल्डन हो चुके हैं तो इसमें डाल देते हैं दो चम्मच भरकर लहसुन अदरक का पेस्ट। और लहसुन अदरक पेस्ट को भी अच्छी तरह से मिला लेते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से हमारे लहसुन अदरक का पेस्ट भी भुन चुका है तो इसमें ऐड कर देते हैं टमाटर। टमाटर को मैंने बारीक चॉप करके रखा हुआ था, आप चाहे टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं इसके अंदर। तो देखिए अच्छी तरह से भून लेते हैं इन सभी को। और जैसे ही हमारे मसाला भुनकर तैयार हो जाता है, इसमें ऐड करेंगे सूखे मसाले, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च मिर्च का पाउडर, नमक और धनिया पाउडर। तो देखिए सारे मसाले डालने के बाद अच्छी तरह से चला लेते हैं और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि हमारे मसाले अच्छी तरह से भुन जाए। तो देखिए इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी और पानी डालने के बाद अच्छी तरह से चलाकर हम मसाले को भून लेते हैं दो मिनट के लिए। तो देखिए हमारा मसाला भुनकर हो गया तैयार। तो देखिए ऑयल भी साइड में आ चुका है। तो जैसे हमारा मसाला बनकर तैयार हो जाता है, हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये सब्ज़ी जो हमने रोस्ट करके रखी हुई थी। तो देखिए अच्छी तरह से मिला लेते हैं हल्के हल्के हाथ से। तो सारी सब्ज़ी अच्छी तरह से मिल चुकी हैं और मिलने, मिलाने के बाद इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा, कम या ज़्यादा, जैसे आपको ग्रेवी पसंद है आप उसी हिसाब से पानी डालिएगा। तो देखिए अच्छी तरह से चलाकर हम इसे ढककर पकाएंगे। तो देखिए हम इसे ढक देते हैं और पाँच मिनट के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए बीच में एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए अभी से देखिए हमारा पनीर कितना लाजवाब लग रहा है देखने में। फ्रेंड्स, आप इसे पूरी के साथ खाएं या नान के साथ खाएं, बहुत ही मज़े का लगता है। तो देखिए हमारा paneer tikka masala बनकर तैयार हो चुका है और ऊपर से डाल देंगे हम इसमें कस्तूरी मेथी क्रश करके और हरा धनिया। तो इन सभी को डालकर अच्छी तरह से फिर से चला लेते हैं।
तो हमारा paneer tikka masala बनकर तैयार है। मैं आपको डिश आउट भी करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, हमारी रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये देखिए कितने मज़े की हमारी टिक्का मसाला रेसिपी बनकर तैयार।